हेलो एवरीवन, कैसे हैं बेटा आप सब? होप आप अपने घरों में बिल्कुल सेफ हैं और जो आज हम पढ़ने जा रहे हैं आप बिल्कुल ध्यान से पढ़ रहे होंगे, ठीक है। तो ये कौन सी बुक है? हर बार बच्चा बोलता है कि मैम ये कौन सी बुक है, कौन सी बुक है। तो आई एम सेइंग यू, ये वुवन वर्ड है। क्या है? वुवन वर्ड्स बुक है, ठीक है। क्लियर हो गया आपको यहाँ पे? तो don't ask again and again कि कौन सी बुक है। वुवन वर्ड्स बुक है क्लास इलेवेंथ की, ठीक है, क्लास इलेवेंथ की इलेक्टिव बुक है। और क्या कह रही हूँ, और चैप्टर नंबर थ्री है। क्लियर है? यस और नो? चलें आगे, चलो भाई। अब यहाँ पे वुवन वर्ड्स बुक में हमने क्या-क्या पढ़ा था, ठीक है, मतलब कि the rocking horse winner lecture number four हम क्यों पढ़ रहे हैं। सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि ये जो चैप्टर है ये बहुत ज़्यादा वाइड है। क्या बोल रही हूँ? ये जो चैप्टर है बच्चा ये बहुत ही ज़्यादा वाइड है, मतलब बहुत ही बड़ा चैप्टर है, बहुत लेक्चर लग जाते हैं हमारे को इस पर, ठीक है, ओके। अब सबसे पहले जो हमने rocking horse में पढ़ रखा है उस पे पहले होगा हमारा क्विज नंबर वन। क्या होने वाला है इस स्लाइड के बाद ही आपको क्विज नंबर वन दिख जाएगा, तो प्लीज अब पार्टिसिपेट कीजिएगा। Quiz number one, question number one आपकी स्क्रीन पे। House haunted by the unspoken phrase, house haunted by the unspoken phrase, which phrase in the chapter is discussed? Hello, जल्दी बताइए। House haunted by the unspoken phrase, which phrase in this chapter is discussed? जल्दी बताओ बेटा। ओके, क्वेश्चन नंबर टू, ठीक है जी। Children were happy in the house, the statement is correct, incorrect, may be wrong और नन ऑफ द अबव। बेटा जल्दी बताइए, देखिए ये रिपीटेड क्वेश्चन है, कोई नया क्वेश्चन नहीं है इसमें, जल्दी बताओ, जल्दी। वॉइस, ओके, चलें अब आगे, चलें आगे। House haunted by the unspoken phrase, which phrase in the chapter is discussed? बेटा बहुत ही सिंपल है। There must be more money.
There must be more money, तो सी पार्ट हो गया यहाँ पे करेक्ट। ठीक है, आगे चलें, चलो। Children were happy in the house, children were happy in the house क्या था? ठीक है, ओके, तो यहाँ पे देखिए क्या था, बी पार्ट हो गया था यहाँ पे इनकरेक्ट, क्योंकि बच्चे तो बेटा खुश थे ही नहीं। क्लियर है? चलें आगे, चलो। अब the rocking horse winner, बेटा जल्दी आप बताइए कि आपको अगर कोई डाउट था lecture नंबर 1 में, lecture नंबर 2 में, lecture नंबर 3 में कोई डाउट था, कौन सा पैराग्राफ आपको क्लियर नहीं है, जल्दी मुझे बताइए जल्दी। बेटा अगर मैं आपके कमेंट्स देखूँ ना तो हमेशा आप बातें कर रहे हो, ठीक है, आप यहाँ आते ही बातें करने हो। मैं उन बच्चों को यहाँ पे एक चीज़ समझाना चाह रही हूँ, अगर आप लेक्चर अटेंड करते हैं तो बेटा चैट में ना आपको बातें नहीं करनी है प्लीज़, और अगर आपको बातें करनी है तो आपको लेक्चर नहीं देखना है, ठीक है। अब जो बच्चे पढ़ रहे हैं ना आपसे बहुत ज़्यादा डिस्ट्रैक्ट हो जाते हैं, क्लियर है? तो लाइफ में कभी सीरियस होना भी सीखिए, हर चीज़ मजाक नहीं होती है बच्चा, हर चीज़ मजाक नहीं होती है। आप यहाँ बातें कर रहे हो, स्कूल में बातें कर लोगे, ठीक है, तो एग्जाम कब दोगे? ट्वेल्थ क्लास आ रही है ना आगे, आपको पता है क्या कि इलेवन ट्वेल्थ का अगर आप पढ़ते हो तब जाके आपको इतना अच्छा कॉलेज मिलता है। परसेंटेज मैटर तब तक करती है जब तक कॉलेज में एडमिशन नहीं होता, ठीक है ना। यहाँ पे बातें मत कीजिए, आप हँसते हो, आप बातें करते हो, कितने बच्चे हैं जो पढ़ रहे हैं वो कितना डिस्ट्रैक्ट हो रहे होंगे आपको पता है? अपना फ्यूचर खराब करते हो और साथ में दूसरे बच्चों का भी। चलें आगे, प्लीज सीरियस होइए लाइफ में थोड़ा। अब the rocking-horse winner में हमने पढ़ा था एक मदर के बारे में, ठीक है, एक मदर के बारे में और उनके बच्चों के बारे में, मतलब कि एक बॉय था, वन बॉय था, ठीक है, और टू गर्ल्स थी, ठीक है, टू गर्ल्स थी, मतलब कि मदर के दो बच्चे, तीन बच्चे थे टोटल में, ठीक है, एक अंकल ऑस्कर थे। ये कैरेक्टर्स को हमने पढ़ लिया था, यस और नो, हाँ या ना, ठीक है, यहाँ तक हमने बच्चा पढ़ लिया था, ठीक है। अब मदर का कैरेक्टर हमने पढ़ा था कि मदर ने क्या किया था कि शादी करी थी, ठीक है। अब शादी करी थी तो उसका एक सपना था, क्या उसका एक सपना था कि भाई मुझे तो खुश रहना है, इस वजह से उसने शादी करी। शादी करने के बाद उसके बच्चे जब हुए, बच्चे बहुत सुंदर थे, लेकिन उसे क्या लग रहा था कि यार मेरी तो किस्मत ही खत्म हो गई, मुझे तो लाइफ में जो चाहिए था वो तो मिला ही नहीं, खुशी। मैं अब यहाँ पे बच्चों की रिस्पॉन्सिबिलिटीज में संभाल रही हूँ। क्लियर है आपको यहाँ तक? ओके, आगे चलें, ठीक है। उसके बाद हमने देखा था कि जो उसकी मदर है वो कहती है कि भाई तुम्हारे फादर जो हैं वो अनलकी हैं, तो अब मुझे ही लाइफ में कुछ करना पड़ेगा, ठीक है। तो क्या बात हो रही थी कि अब मुझे ही लाइफ में कुछ करना पड़ेगा, ठीक है। अब वो कोई काम करती है लेकिन उसका भी जो काम होता है वो प्रॉफिटेबल नहीं होता। क्या कह रही हूँ, जो उसका भी काम होता है वो प्रॉफिटेबल नहीं होता, ठीक है। आगे चलें, चलो। अब यहाँ पे हमने बात की थी जबकि एक बच्चा होता है जिसका नाम होता है पॉल, ठीक है। अब पॉल जाता है अपनी मदर के पास। पॉल किसके पास जा रहा है? अपनी मदर के पास, ठीक है। अब मदर के पास जाने के बाद, मैं क्या कह रही हूँ, मदर के पास जाने के बाद वो कहता है कि क्या जो लक होता है वो पैसा होता है? तो उसकी मदर ने क्या बोला था? मुझे आंसर दीजिए, बातें बहुत हो रही हैं, गिव मी द आंसर, जल्दी आंसर दीजिए। जब वो मदर के पास जाता है तो उसकी मदर ने क्या बोला था कि किस्मत जो होती है वो पैसा होती है? नहीं, उसने कहा था जिसके पास किस्मत है उसके पास पैसा है, ठीक है। इस वजह से हमने अमीर पैदा नहीं होना, बल्कि लक जिसका साथ होगा, पॉजिटिव होगा, तो हमारे पास पैसा भी आएगा। क्लियर है? चलें आगे, चलो। अब हमने स्टोरी को बहुत ही डिटेल में पढ़ा था, यस और नो, ठीक है। अब क्विज नंबर टू खेलेंगे हम, मैं पहले ही बोल रही हूँ। अब मैं आपके साथ क्विज नंबर टू खेलूंगी, तो प्लीज ध्यान से देखिएगा, ठीक है। Who said that why don't we have our own car? जल्दी बताइए। Who said that why don't we have our own car? बच्चा, ऑलवेज रिमेंबर वन थिंग, जल्दी। गलत बता रहे हो एक बच्चे, चलें आगे, चलो। Who said if you are lucky you have money? Who said if you are lucky you have money?
जल्दी जल्दी बता दो मेरे को, तुम बता दो। सारे सो रहे हैं यार आज, आज तो ना मैं कह रही हूँ, आज तो सारे के सारे सो रहे हैं यहाँ पे, चाहे ऐप के बच्चों को देख लो चाहे यूट्यूब, सारे के सारे सो रहे हो आज। ठीक है, बातें करवा लो, बातों के लिए नहीं सोते हम, बातों के लिए कौन सोता है मैम, ये चैप्टर को पढ़ पढ़ के सो रहे हैं हम। ठीक है, who said that why don't we have our own car? Paul ने बोला था ना अपनी मम्मी को बच्चा। ठीक है, who said if you are lucky you have money? अगर आप लकी हो तो आपके पास पैसे होंगे। किसने बोला था? मदर ने बोला था, तो बी पार्ट हो गया यहाँ पे करेक्ट। समझ में आया? चलो आगे, अब हम चैप्टर को पढ़ते हैं। हमने यहाँ पे अब तक चैप्टर में क्या पढ़ा था कि यहाँ पे एक बेसेट होते हैं जो माली होते हैं, ठीक है, was a serious as a church, बहुत ही ज़्यादा सीरियस पर्सन होते हैं। तो वो अंकल को कहते हैं कि अपने भतीजे को, मतलब कि पॉल को खुद ही समझा लीजिए, ठीक है, for a ride in the car. तो इसके बाद जब वो कहते हैं सीरियसली कि पॉल को आप खुद ही समझा लीजिए, तो यहाँ पे जो अंकल होते हैं नेफ्यू को, मतलब अपने पॉल को लेके जाते हैं कार राइड के लिए। किसके लिए लेके जाते हैं? कार राइड के लिए। से Paul, old man, do you ever put anything on a horse? तो अंकल ने पूछा कि क्या हॉर्स राइडिंग जो होती है, हॉर्स रेस जो होती है, क्या तुमने इस पे पैसे लगाए हैं कभी? यहाँ तक समझ में आ गई थी ना? चलें, चलो अब आगे देखते हैं। ठीक है, the boy watch the handsome man closely. जो लड़का होता है ना, लड़का कौन है ये, जल्दी बताइए लड़का कौन है? पॉल। ठीक है, watch the handsome man closely, बहुत ध्यान से देखता है। Why do you think I ought to, he peered. अब वो यहाँ पे कहता है कि आपको क्यों लगता है, ठीक है, टालते हुए वो आपको क्यों लगता है भाई हॉर्स रेस में मैं पैसे लगाऊँगा, ठीक है, okay. Not a bit of it, I thought perhaps you might give me tip for the Lincoln. अब देखिए, not a bit, I thought perhaps, शायद तुम मुझे, माइट मतलब शायद तुम मुझे कोई टिप दे दो लिंकन के लिए। अब लिंकन क्या है? एक हॉर्स रेस है, ठीक है, लिंकन भी एक हॉर्स रेस इवेंट है।
क्लियर हो गया? चलें आगे, चलो। The car sped on into the country going down to the Uncle Oscar place in Hampshire. अब जो कार थी वो निकल रही थी कंट्री में, और कहाँ जा रही थी? जो जिस कार पे वो गए थे, अंकल ऑस्कर के घर पे। कहाँ पे उनका घर था? हेमिस्फीयर में। ठीक है, क्लियर हो गया? The car sped, okay. Honour bright said the nephew, honour bright son said the uncle. Honour bright said the nephew. अब ऑनर ब्राइट क्या होता है? हम हमेशा एक बात करते हैं ना, ठीक है, ओके, आपके बच्चे बहुत अच्छे हैं, ठीक है। ऑनर ब्राइट का क्या मतलब है? ऑनर ब्राइट का मतलब होता है बच्चा एक फ्रेज, ठीक है, एक फ्रेज है। जैसे हम हर बात में कहते हैं ना कसम खा रहे हैं, कसम से यार हम बातें नहीं कर रहे, कसम से हम पढ़ रहे हैं। तो ये जो कसम से है ना, यहाँ पे यूज कर रखा है ऑनर ब्राइट, ठीक है, ये फ्रेज है जो बार बार आपको चैप्टर में दिखेगा, ठीक है, ओके, आगे चलें, यस और नो, चलें आगे, चलो अब देखिए ध्यान से। Honour bright son said the uncle, कसम से भतीजा कह रहा है कसम से, अंकल ब्राइट कह रहे हैं, अंकल ऑस्कर कह रहे हैं अच्छा कसम से, ठीक है, ओके। वेल देन डैफोडिल, अब डैफोडिल क्या होता है? हल्का येलो रंग का घोड़ा, ठीक है। यहाँ पे डैफोडिल अगर आपको पता होगा, डैफोडिल होता है फ्लावर जो येलो कलर का या पीले कलर का होता है, लेकिन इस चैप्टर में डैफोडिल कौन है? एक हॉर्स है, ठीक है, हॉर्स का नाम है। तो यहाँ पे बोल रहे हैं कि क्या तुमने कभी बेट लगाई है घोड़ों की रेस में? तो वो कह रहा है कसम से। तो आगे से क्या कह रहे हैं? कसम से बेटा, said the uncle. Okay okay. अब well then daffodil, daffodil I doubt it Soni, what about Mirza? तो वो कह रहा है हाँ भाई वेल मैंने यहाँ पे बेट लगाई है, ठीक है, डैफोडिल घोड़े पे कि वो ही जीतेगा। अब यहाँ पे, अब यहाँ पे daffodil I doubt it, what about Mirza? तो अब अंकल क्या बोल रहे हैं, डैफोडिल पे तुमने बेट लगाई है, लेकिन मुझे ना उस पे डाउट है कि वो जीतेगा या नहीं जीतेगा, ठीक है, ओके। तो वो कह रहा है कि मिर्जा का क्या है, मिर्जा भी बेटा क्या है, हॉर्स नेम है, हॉर्स नेम है। क्लियर हो गया? जल्दी बताइए। चलिए चलो। I only know the winner said the boy that's daffodil. तो यहाँ पे वो क्या बोल रहा है कि मुझे सिर्फ एक विनर के बारे में पता है, ठीक है, और जो विनर है वो है डैफोडिल। अगर तुम्हें डाउट करना है तो करो, बट मेरे लिए तो विनर कौन है, डैफोडिल, और पक्का ही है, मुझे पता है कि डैफोडिल ही जीतेगा, ठीक है, डैफोडिल है। तो वो कह रहे सही में डैफोडिल आ?
ठीक है। There was a pause, Daffodil was an obscure horse comparatively. तो यहाँ पे क्या है, देयर वाज अ पॉज, दो मिनट ना चुप्पी हो जाती है ऐसे, ठीक है, okay. Daffodil was obscure, obscure मतलब अस्पष्ट, हॉर्स कंपेरेटिवली अगर हम कंपेयर करें तो अंकल क्या बोल रहे हैं, अंकल ऑस्कर, कि भाई मुझे ना क्लियर नहीं है, अगर हम कंपेयर करें उसे मर-, मिर्जा से तो ये हॉर्स शायद ना जीते। क्लियर है? जल्दी बताइए, चलें आगे। चलो अब अंकल, यस सन, तो अंकल एकदम से बोला अंकल, फिर अंकल क्या बोले, यस सन, क्या हुआ बेटा, ठीक है, you won't let it go any further will you, I promise Bassett. तो आप प्रॉमिस करो, जो मैं कहूँगा वो आगे नहीं जाएगा, आई प्रॉमिस बेसेट, ठीक है। तो उसने क्या कहा कि मैंने प्रॉमिस कर रखा है बेसेट से, तो आगे मैं कुछ नहीं बताने वाला तुमको। चले आगे, चलो। Bassett be damned old man, what he got to do with it. तो अंकल जी कहते हैं बेसेट, बेसेट कौन था बेटा? माली, गार्डनर, याद है? हाँ। तो यहाँ पे देखिए अब अच्छे बच्चे आ रहे हैं, मैं कह रही हूँ अच्छे अच्छे बच्चे आ रहे हैं, अब रिस्पॉन्स भी कर रहे हैं, बातें कोई नहीं कर रहा, ठीक है, बीच में आ जाते हैं, रिप्लाई करो रिप्लाई करो, है ना। Bassett be damned old man, what he got to do it with it. तो वो अंकल ऑस्कर क्या बोल रहे हैं कि भाई ये ओल्ड मैन, इसका क्या मतलब है, ठीक है, आप तुम मुझे ये कह रहे हो कि जो बातें मैंने तुम्हें बता दी बता दी, मैंने बाकी प्रॉमिस करा है बेसेट से, मैं तो नहीं बताऊँगा। तो वो आगे से कह रहे क्या बेसेट, आगे चलें, कोई डाउट है आपको इस पैराग्राफ में, प्लीज बताइए, प्लीज बता दो, कोई डाउट है? चलें आगे, चलो। We are partners, we have been partners from the first uncle, ठीक है। तो वो आगे से पॉल क्या कह रहा है कि भाई हम तो पार्टनर हैं, we have been partner from the first. अब आपसे बात कर रहा हूँ, आपसे बात कर रहा हूँ, लेकिन आपसे पहले मेरे पार्टनर हैं कौन, जल्दी बताइए, मेरे पार्टनर है कौन? अगर आप पढ़ रहे हो ना ध्यान से तो आपको इसका आंसर पता है, बेसेट, ठीक है, क्लियर हो गया बच्चा, ओके आगे चलो। Uncle he lent me one first five shillings which I lost. Shilling का क्या मतलब होता है बेटा, एक ब्रिटिश कॉइन होता है। क्या होता है? ब्रिटिश कॉइन होता है। कॉइन का क्या मतलब? मॉनेटरी यूनिट, मतलब कि जैसे हमारे यहाँ पे सिक्के नहीं होते पैसों के, तो वैसे ही एक कॉइन होता है, ठीक है, और इक्वल होता है ट्वेंटियथ ऑफ अ पाउंड और ट्वेल्व पेंस। क्लियर हो गया, ठीक है। तो आप बस याद रखें शिलिंग्स का क्या मतलब है, कॉइन।
ठीक है, ओके, चलें आगे, चलो। Uncle he lent me the first five shilling which I lost. उसने मुझे पाँच फाइव शिलिंग्स दी थी लेकिन मैंने उसे खो दिया, मतलब लॉस्ट कर दिया क्योंकि मैं बेट हार गया हूँ। आई प्रॉमिस्ड हिम, मैंने उन्हें वादा किया था, ऑन अ ब्राइट, कसम से, भगवान की कसम खा के कह रहा हूँ, it was only between me, ठीक है, इसमें क्या लिख रखा है, it was only between me and him, सिर्फ मेरी और उसके बीच में थी, ठीक है, ये जो डील थी वो उसके और मेरे बीच में थी, ठीक है। Only you gave me then ten shilling note, I started winning, so I thought you were lucky. तो उसने क्या बोला कि भाई जो बेसेट थे उनके साथ मेरी पहले डीलिंग थी, ठीक है, पहले डीलिंग थी, उन्होंने मुझे पाँच कॉइन दिए थे जो मैंने खो दिए। इट मीन्स उन-, उसने क्या किया होगा, बेट को ही लॉस किया होगा, ठीक है, जो उसने शर्त लगाई होगी उसमें गवा दिए होंगे। तो आगे वो कह रहा है कसम से ये तुम्हारे और मेरे बीच में ये बात रहनी चाहिए, ओनली यू गेव मी, और आपने मुझे दस शिलिंग्स दिए, टेन कॉइन्स दिए, और आई स्टार्टेड विनिंग, तो मैं हॉर्स की, अ, रेस में जीतने लग गया। तो मैंने सोचा कि you are lucky. Uncle Oscar को कह रहा है कि मुझे लगा कि आप लकी हो मेरे लिए। कोई डाउट है जल्दी मुझे बताइए, कोई डाउट है? ओके चलें आगे, जल्दी बताइए। You won't let it go any further will you? तो यहाँ पे आगे क्या बोल रखा है, you won't let it go any further, तुम आगे नहीं जाओगे, विल यू, ठीक है। तो ये बातें, इन बातों के बद-, आगे तुम नहीं बोलोगे, विल यू। चलें आगे, चलें बेटा, बातें करने में सब शेर हैं, लेकिन अगर कोई मैं पूछ रही हूँ बेटा डाउट है तो बता दो, नहीं, ठीक है, क्लियर है या नहीं है, क्लियर है या नहीं है, उसका भी आंसर नहीं, ठीक है। लेकिन हाँ हम बातें करेंगे, हम तो अपना समय बर्बाद करने आए हैं जिंदगी का, ठीक है ना। चलें आगे, चलो। The boy gazed at his uncle from those big hot blue eyes set rather close together. अब ध्यान से पकड़िए, द बॉय गेज्ड, गेज का क्या मतलब होता है, लड़का जो होता है ना वो अंकल को ऐसे घूरता है, ठीक है, क्या कर रहा है, अंकल को ऐसे घूरता है, ठीक है। For those big hot blue eyes, जो उनकी आँखें होती है वो बड़ी-बड़ी होती हैं और बहुत ज़्यादा लगता है कि वो घूर के देख रहे हैं, तो hot personality with blue eyes, ठीक है, okay, set rather close together, और स-, इनकी बजाय वो पास में जाके अंकल के देखता है, अंकल को घूरने लगता है।
चले आगे। The uncle stared and laughed uneasily. अब जो अंकल होते हैं वो उभारे होते हैं, उभारा मतलब कि अंकल देखते हैं भाई ये मुझे घूर के देख रहा है, ठीक है, और जोर से वो हंसने लग जाते हैं अनईजिली, मतलब कि जो आसानी से नहीं बहुत ही ज्यादा हंसने लग जाते हैं। क्लियर हो गया? चले आगे, ठीक है, चलो आगे। Right you are son, I will keep your tip private. तो वो आगे से बोलता है ठीक है ठीक है, जो तुमने मुझे टिप दी है ना, ठीक है, क्या आपने जो मुझे टिप दी है ना, ओके, तो उसे मैं प्राइवेट ही रखूँगा। क्या बोल रहे हैं कि अगर तूने मुझे ये सारी बातें बताई है ना, तो मैं ये सारी बातें प्राइवेट ही रखूँगा, किसी को नहीं बोलूँगा कि तूने क्या बोला है, ठीक है, ओके। डैफोडिल ए, तो वो कह रहे हैं डैफोडिल ए, डैफोडिल ही जीतेगा क्या? वह उन्हें अभी भी डाउट है, ठीक है। How much you are putting on him, कितने पैसे लगा रहा है तू इस पे, ये सच सच बता दे, मैं किसी को नहीं बताऊँगा। क्या बोल रहे हैं uncle? Right you are son, अगर जो तुमने मुझे टिप दी है कि डैफोडिल जीतेगा दूसरा मिर्जा नहीं जीतेगा, ठीक है, मैं किसी को नहीं बताऊँगा, ठीक है, लेकिन सबसे पहले ये तो बता दे तूने कितने पैसे लगाए हैं हॉर्स में। क्लियर हो गया? चलें आगे, ठीक है। All except twenty pound said the boys, ठीक है, I kept in that reserve. वो कह रहा है सारे के सारे पैसे लगा दिए, लेकिन ट्वेंटी पाउंड्स को ना मैंने रिजर्व में रखा है। क्या रखा है? रिजर्व में रखा है। क्लियर हो गया बच्चा? जल्दी बताओ, चलें आगे। ओके, देखो यहाँ पे हम क्या पढ़ रहे हैं, समरी देखो, डाउट आ रहा है कई बच्चों को, ठीक, समरी देखो। वो कह रहा है कि जो बेसेट है और मैं हूँ, ठीक है, हम पहले से ही यहाँ पे क्या हैं, पार्टनर्स हैं, ठीक है। और वो कह रहा है कि बेसेट ने मुझे पहली बारी फाइव शिलिंग्स दी थी और मैंने सारी की सारी गुम दी, मतलब कि मैंने सारा का सारा गवा दिया। और अंकल को कह रहा है कि आपने मुझे टेन कॉइन्स दिए थे, उसके बाद मैं जीतने लग गया, तो मुझे लगा कि मैं यहाँ पे, अंकल को कह रहा है कि मुझे लगा कि आप मेरे लिए लकी हो। और अंकल के ये बोलने के बाद वो अंकल को घूर रहा है और अंकल भी देख के हंस रहे हैं कि ये मुझे कैसे देख रहा है, ठीक है। उसके बाद अंकल बोलते हैं राइट you are सन, तुम ठीक ही बोल रहे हो, मैं जो तुम्हारा जो सीक्रेट है ना उसे प्राइवेट ही रखूँगा, मैं किसी को नहीं बताऊँगा, ठीक है। क्या डैफोडिल जीतेगा? You are putting on him, कितने पैसे लगा रहे हो? तो वो आगे से कह रहा है कि कोई रिजर्व नहीं, ठीक है, ट्वेंटी। बेटा डैफोडिल देखिए, कोई बच्चा पूछ रहा है डैफोडिल का मतलब क्या है, बेटा पहली बात तो डेफोडिल का क्या मतलब होता है? फ्लावर, ठीक है, फ्लावर। लेकिन डेफोडिल यहाँ पे कौन है? एक हॉर्स है, ठीक है। डेफोडिल कौन है? हॉर्स है, और हॉर्स का नेम है डेफोडिल, ठीक है। प्लीज क्लास को मैंने बार बार कहा है स्टार्टिंग से देखिए एंड तक, अदरवाइज आप बीच में उठ के आते हैं और आपको पता ही नहीं चलता चेक लेक्चर कहाँ चल रहा है। क्लियर है ना? चलें आगे, चलो। ऑल एक्सेप्ट, तो उसने आगे से क्या कहा कि मैंने सारे के सारे पैसे लगा दिए एक्सेप्ट ट्वेंटी पाउंड्स जो मैंने रिजर्व में रखे हैं। रिजर्व क्या होता है? हम गुल्लक में पैसे नहीं जोड़ते, हाँ वही होता है। क्लियर हो गया? यस और नो? चलें आगे। अब बेटा ऐप के बच्चे, जिसने आपने मुझे बताया था ऐप पे कि मैम डैफोडिल का मतलब क्या होता है, मैंने क्लियर कर दिया, आपको समझ में आ गया? प्लीज मुझे वहां रिप्लाई कीजिए, ठीक है। Okay, the rocking horse winner, the uncle thought it is a joke. तो अंकल को लगा ये तो मजाक करे, इतने छोटे से बच्चे के पास इतने सारे पैसे कहाँ से आए, इतने छोटे से बच्चे के पास इतने सारे पैसे कहाँ से आए, मतलब कि बीस पाउंड्स उसने रिजर्व में रखे और बाकी के सारे पाउंड्स उसने लगा दिए बेट में, ठीक है। ओके चलो आगे। The uncle thought it was a good joke, उसे लगा कि बच्चा है कुछ भी जोक यहाँ पे मार रहा है, ठीक है। ओके थैंक यू बेटा। You keep twenty pound in reserve do you, you young romancer, what you are betting then, ठीक है। ओके तो यहाँ पे रोमांसर का क्या मतलब है? जो ड्रीमी बातें लिखता है, या हम ये कहें जो राइटर है, ठीक है, जो असलियत की बात नहीं, बस जो उसको सोचता है काल्पनिक, वही ड्रीमी बातों को लिखता है, ठीक है। ओके तो वो कह रहा है you keep twenty pounds in reserve. अरे भाई बच्चा है, बच्चे के पास बीस पाउंड्स हैं, तो वो कह रहे हैं you keep twenty pounds reserve में, गुल्लक में रखते हो, मतलब कि बचा के रखते हो। यू यंग रोमांसर, मतलब कि जो ड्रीमी बातें लिख रहा है या बोल रहा है, ठीक है। What are you betting then, तो भाई तू बेट में कितने पैसे लगा रहा है? क्या बोल रहे हैं कि भाई तू बेट में कितने पैसे लगा रहा है? क्लियर हो गया? आगे चलें। Okay, I am betting three hundred said the boy gravely. गंभीरता से सीरियस होके वो कहता है मैं तो थ्री हंड्रेड पाउंड्स लगा रहा हूँ। ओ तेरी, ठीक है। But it's between you and me uncle Oscar, honour bright. कसम खा लो अंकल, किसी को पता नहीं चलना चाहिए, कसम खाइए कि आपको पता नहीं चलना, किसी को पता नहीं चलना चाहिए कि मैं तीन सौ पाउंड्स बेटिंग में लगा रहा हूँ।
ठीक है, यस और नो? ओके, चलें आगे। चलो, the uncle burst into a roar of laughter. अब अंकल ना burst into roar of laughter का मतलब क्या हुआ? एकदम से जोर से हंसना, ठीक है, उनको यकीन ही नहीं हो रहा। क्या कह रही हूँ, उन्हें यकीन ही नहीं हो रहा, ठीक है। ओके, चलें आगे। अगर पढ़ोगे नहीं ना तो टीचर धोखा दे देगी, मार्क्स जीरो देके, ठीक है, तो पढ़ाई पे ध्यान दीजिए। चलें आगे। Okay, I am betting 300। तो आगे से पॉल क्या कहता है कि I am betting तीन सौ, थ्री हंड्रेड पाउंड्स, ठीक है, सेड द बॉय ग्रेवली, मतलब बिल्कुल गंभीरता से, but it's between you and me uncle Oscar, कसम से, ठीक है, तो बस आपके और मेरे बीच में ये बात रहनी चाहिए कि 300 पाउंड्स मैंने लगाए हैं। क्लियर हो गया? चले आगे, जल्दी बताइए, चले आगे। ओके, अब यहाँ तक बच्चों को समझ में आ गया। उसके बाद अंकल जो ऑस्कर होता है वो खी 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 हंस रहा है, खी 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 हंस रहा है, ठीक है। Okay, it's between you and me, all right young son. तो वो आगे से कह रहा है कि it's between you and me, ठीक है young son. Nat Gold, he said laughing. Nat Gold, gold का क्या मतलब होता है? गोल्ड का मतलब होता है एक सरनेम होती है, ठीक है, जो आयरलैंड, स्कॉटलैंड और इंग्लैंड के लोगों में ही पाई जाती है, ठीक है। जैसे हमारी सरनेम क्या है, ठीक है, किसी का पाल है, किसी का गुज्जर है, किसी का सिंह है, किसी का कुमारी है, ठीक है, तो ये सारे के सारे क्या हैं, सरनेम्स हैं, ठीक है। तो वहां पे गोल्ड क्या होता है, एक सरनेम होता है। और उसके बाद अंकल जो ऑस्कर होते हैं वो जोर से हंसते हैं। बट वेयर योर 300, लेकिन तुम्हारे थ्री हंड्रेड, 300 पाउंड क्या है, ठीक है। Okay, Bassett keep it for me, we are partner. तो उसने कहा कि जो बेसेट है, जो गार्डनर है, उसके पास क्या पड़े हैं, पैसे मेरे पड़े हैं, ठीक है। ओके, चलें आगे, जल्दी बताइए, चलें आगे, चलो। You are, you are and what is Bassett putting on daffodil. तो वो कह रहा है कि जो बेसेट है वो कितने पुट कर रहा है पैसे, ठीक है। Okay, he won't go quite as high as I do, I accept, perhaps he will go to 150, ठीक है। अब वो कह रहा है कि मैंने 300 लगाए हैं तो बेसेट ने 150 पाउंड्स लगाए। What pennies laughed the uncle. तो अंकल कह रहा है यहाँ पे कि क्या चिल्लर लगा रहे हो। तो यहाँ पे जब हमने बात करी 300 रुपीज कौन लगा रहा है बच्चा, 300 हमारे लगा रहे हैं पॉल, और 150 लगा रहे हैं हमारे बेसेट जी, किस में, जल्दी बताइए, शर्त में, ठीक है। ओके, अब Bassett keep a bigger reserve than I do. तो उस, उसने कहा कि भाई बेसेट एक डेढ़ सौ रुपये लगा रहा है, डेढ़ सौ पाउंड्स, रुपीज नहीं है, 150 पाउंड्स है, ठीक है, वो कह रहा है कि अब हम बसेट को देखें तो बेसेट कितने लगा रहा है, डेढ़ सौ पाउंड लगा रहा है, तो इसका मतलब है कि वो सेव करके ज़्यादा रख रहा है। और पॉल कह रहा है कि भाई मेरे थ्री हंड्रेड हैं और ट्वेंटी पाउंड ही मैंने सेव करके रखे। क्लियर हुआ? ठीक है, आगे चलें। ठीक है, between wonder and amusement Uncle Oscar was silent. ठीक है, अब अंकल ऑस्कर को ना हैरानी भी हो रही है और साथ ही साथ उन्हें ना मजा भी आ रहा है। ठीक है, उन्हें लग रहा है कि क्या ही मनोरंजन का काम है ये तो। क्लियर है? यस और नो? यस और no? Uncle Oscar was silent. Uncle Oscar was silent. Uncle Oscar जो थे बहुत ज्यादा साइलेंट थे, चुप थे। ठीक है, और उन्हें हैरानी भी हो रही थी, हैरानी मतलब वंडर और अम्यूजमेंट, उन्हें मजा भी आ रहा था। क्या भाई कि ये बच्चा कितना बड़ा पागल बना रहा है, इतने सारे पैसे इन दोनों के पास कहाँ से आए। क्लियर हुआ? यस और नो? चले आगे, चलो। He pursued the matter no further, but he determined to take his nephew with him to the Lincoln races. तो he pursued, pursued का क्या मतलब होता है? आप टेंथ के बाद इलेवेंथ में आए, आपने क्या परस्यू किया? परस्यू का क्या मतलब? जो आप ऑप्ट कर रहे हो। ठीक है, आपने पीसीएम करी होगी या कॉमर्स करी होगी या आर्ट्स करी होगी। ठीक है, तो परस्यू का मतलब क्या होता है? जब आप चूज करते हो कोई चीज़ और उसमें आगे बढ़ते हो। ठीक है, आपने कोई चूज करी फील्ड, आपने अगर कॉमर्स करी तो कॉमर्स में आगे बढ़ोगे, पीसीएम करी मतलब कि मेड और या नॉन मेड करा, ठीक है, तो उसमें चलोगे, या अगर आपने आर्ट्स ली होगी तो आप आर्ट्स में जाओगे। तो परस्यू करना, क्लियर है? जल्दी बताइए। ठीक है, तो यहाँ पे क्या लिख रखा है? अंकल ऑस्कर वॉज साइलेंट, वो तो शांत थे। He pursued that matter no further, उन्होंने कोई परस्यू नहीं किया, मतलब कि उन्होंने इस बात में आगे देखा नहीं फर्दर, मतलब कि और कोई बात जानने की कोशिश नहीं करी। ठीक है भाई, अगर तू बोल रहा है तो चलो ठीक है, ठीक है, okay okay. He determined to take his nephew, अपने भांजे को, ठीक है, अपने भांजे को वो लेके जाते हैं लिंकन रेसेस में। ठीक है, अपने भांजे को वो लेके जाते हैं लिंकन रेसेस में। क्लियर है? ओके, लिंकन रेसेस क्या है? मैंने आपको बोला ना कि लिंकन क्या है, एक हॉर्स रेस का इवेंट है। क्लियर है? जल्दी बताइए। Okay, now son he said I am putting twenty on Mirza and I am I will put five for you on any horse you fancy, what's your pick. तो उसने आगे से क्या बोला कि बेटा मैं तो ना ट्वेंटी जो पाउंड्स है ना मैं तो मिर्जा पे लगाऊँगा। किस पे बोला? मिर्जा पे। और फाइव पाउंड्स जिस पे तुम कहो मैं उस पे ही बेट लगा देता हूँ। ठीक है, ओके। तो उसने कहा आगे से कि ये बताओ कि बेटा तुम बताओ कि कौन से हॉर्स पे मैं बेट लगाऊँ। तो आगे से पॉल कहता है, डैफोडिल पे। आगे से पॉल क्या बोल रहा है बच्चा? डैफोडिल पे आप यहाँ पे शर्त लगा लीजिए। क्लियर है? चलें आगे। Okay, no not a fiver on daffodil, fiver on daffodil. वो कह रहा है मैं तो पाँच पाउंड भी नहीं लगाऊँगा डैफोडिल पे। ठीक है, उसने क्या कहा कि मैं तो पाँच पाउंड भी नहीं लगाऊँगा डैफोडिल पे। Okay, I should if it was my own fiver, said the child. ठीक है, अब वो कहता है कि अगर मेरे पाँच पाउंड होते ना तो मैं तो भाई डैफोडिल पे ही लगाता। अब डैफोडिल क्या है? हॉर्स का नाम है। क्लियर है? चलें आगे। चलो, I should if it was my own fiver, said the child. वो कह रहा है कि अगर ये मेरे पाँच पॉइंट, अ, पाँच पाउंड्स होते तो मैं तो भाई डैफोडिल पे ही लगाता। चलें आगे। चलो, good good, right you are, a fever, a fiver for me and a fiver for you on daffodil. ठीक है, तो वो आगे से कहता है बढ़िया है बढ़िया है, तुम तो सही बोल रहे हो। ठीक है, पाँच मेरे पाउंड्स और पाँच तुम्हारे हम लगा देते हैं डैफोडिल पे। ठीक है, पाँच तुम्हारे पाउंड्स, पाँच मेरे पाउंड्स हम लगा देते हैं डैफोडिल पे। ठीक है, चलें आगे। चलो, अब यहाँ पे देखिए क्या लिख रखा है। बेटा एक बात आप लाइफ में हमेशा याद रखिए, ठीक है, आपकी जिंदगी है आपके हाथों में। ठीक है, बहुत लोग आएँगे, बहुत लोग जाएँगे। ठीक है, बहुत लोग आएँगे और बहुत लोग जाएँगे। ठीक है, नाइन्टी परसेंट लोग आपके, आपके फोकस को खराब करने आएँगे, नब्बे परसेंट लोग। ठीक है, अब देखिए आप पे डिपेंड करता है कि आप टेन परसेंट की जनता में आना चाहते हो या नब्बे परसेंट की जनता में आना चाहते हो। ये जो दस परसेंट के लोग होते हैं ना, यही लाइफ में कुछ कमाल करके दिखाते हैं। ठीक है, अब आपको नब्बे परसेंट में जाना है, ये टेन परसेंट की कैटेगरी में रहना है, इट डिपेंड्स अपॉन यू। बातें करोगे तो बेटा बातों के लिए तो फेसबुक है, व्हाट्सएप है, तो ये चैट सेशन क्यों लगाते हो आप? जो बच्चे पढ़ रहे हैं उनको आप बिल्कुल पढ़ने नहीं देते हो, इट्स वेरी बैड। फिर अगर मैं कमेंट ना देखूँ तो क्या आता है कि मैम कमेंट नहीं देखती, तो कहाँ से कोई doubtnut की टीचर आपका कमेंट देखेगी कि अगर आपने बातें ही करनी है तो। ठीक है, always remember one thing in life, आपको नाइन्टी परसेंट ऑडियंस में जाना है या टेन परसेंट में जाना है। और जब आप बड़े होके देखते हो ना कि ये डॉक्टर्स हैं, ठीक है, ये इंजीनियर्स हैं, ठीक है, यहाँ पे कॉमर्स में जा रहे हैं, बहुत अच्छे अच्छे प्रोफेसर्स हैं, तो क्या करोगे? ये टेन परसेंट के लोग हैं जो डिस्ट्रैक्शन की तरफ नहीं, अपने फोकस अपने गोल पे रखते हैं।
ठीक है ना। तो आपकी मर्जी है, आपको 10% में रहना है, 90% में रहना है। मैं आपको बस बता सकती हूँ कि 90% लोगों को आप इग्नोर मारिए, लेसन पढ़िए, कुछ डाउट आता है तभी चैट सेक्शन को आपने देखना है, अदरवाइज आप मत देखिए। डाउट आ रहा है तो लिखिए, Doubtnut क्लियर करेगा। लेकिन अगर आप बातें करोगे तो बेटा कहाँ से कोई कमेंट देखेगा आपके, ठीक है ना। इट डिपेंड अपॉन यू, आपको अपनी लाइफ कैसे बनानी है, ठीक है। चलें आगे, चलो। The child had never been to the race meeting before and his eyes were blue fire. He pursued his mouth tight and watched. अब जो चाइल्ड है, ठीक है, had never been to the race meeting before, वो रेस मीटिंग में कभी भी नहीं गया था, ठीक है। और जो उसकी आईज थी वो बिल्कुल ब्लू फायर की तरह थी, मतलब कि ब्लू कलर की आईज और उसमें बहुत ज़्यादा आग, मतलब कि बहुत गुस्से में या हम बहुत ज़्यादा हैरानी से कोई चीज़ देखते हैं ना, तब हम कह रहे हैं आईज वर ब्लू फायर, ठीक है। He pursued his mouth tight, उसने अपने माउथ को बिल्कुल टाइटली रखा, एंड वॉच, और देखा कि क्या होने वाला है, ठीक है, ओके। अब French man just in front had put his money on Lancot. अब यहाँ पे क्या है, एक हॉर्स ही होगा, ठीक है। अब एक उसके आगे फ्रेंचमैन था, ठीक है, फ्रेंच का रहने वाला था, उसने उसी हॉर्स रेस पे पैसे लगा दिए लैंचॉट पे, ठीक है। लैंचॉट क्या है, एक लैंड है, ठीक है, and is a French origin, एक जमीन है फ्रेंच ओरिजिन की। Lantot is a name being use primarily by the parents who are considering baby names for boys. आपको यहाँ पे गूगल पे ये आंसर मिलेगा। लेकिन लैंचॉट यहाँ पे क्या है, यहाँ पे लैंचॉट है कि रेस का इवेंट, ठीक है। आपको ये मीनिंग मिलेगा। चैप्टर में क्या मतलब है कि रेस का कोई इवेंट है, ठीक है, वहीं पे कोई हॉर्स है। Wild with excitement, he flared his arms up and down, yelling Lancot, Lancot in his French accent. Accent. Wild, बिल्कुल बहुत ज्यादा मजे से और एक्साइटमेंट से, बिल्कुल ऊर्जावान होके, ठीक है, ऊर्जावान होके उसने क्या बोला, he flared his arms up, बिल्कुल हवा में अपने हाथ उसने उठाए, बिल्कुल एक्साइटमेंट की तरह। अगर आप क्रिकेट मैच देखने जाते हो या आपको फुटबॉल पसंद है, ठीक है, कोई गोल चला गया तो आप ताली मारते हो, नाचने लग जाते हो, तो वही चीज़ यहाँ पे लिख रखी है, येलिंग लैनकॉट लैनकॉट, ठीक है, और बोला जा रहा था लैनकॉट लैनकॉट, ठीक है, okay. Daffodil came in first, Lancot second, Mirza third. अब लैनकॉट क्या था, एक तरह का हॉर्स इवेंट था जिसमें लैनकॉट नाम था, ठीक है, हॉर्स का भी। अब यहाँ पे देखिए रेस होती है, ठीक है, जो फ्रेंचमैन था वो लैनकॉट को कर रहा था, लैनकॉट जीतेगा जीतेगा, ठीक है, और मिर्जा पे अंकल ऑस्कर ने लगा रखा था, बट पॉल ने तो कहा था भाई डैफोडिल ही जीतेगा, तो डैफोडिल ही फर्स्ट पोजीशन में यहाँ पे आया, ठीक है। तो यहाँ पे यही चीज लिख रखी है।
कर रही हूँ बेटा, ठीक है। ये लाइन देखिए, child has never been to the race meeting before. Child जो था वो कभी गया नहीं था, बस उसने बेट लगाई थी, ठीक है। जैसे ही वो गया तो उसकी जो आँखें थी ना वो बिल्कुल चमका, चमक रही थी, बिल्कुल ज़्यादा, उसे बहुत ज़्यादा एक्साइटमेंट थी। तो उसे वहाँ पे एक फ्रेंचमैन मिलता है जो लैंडकॉट एक नाम का हॉर्स है, ठीक है, हॉर्स का नाम लैंडकट है, ठीक है। वहाँ पे एक बंदा है, फ्रेंचमैन है, वो उसे क्या कर रहा है, एक्साइटेड होके वो कह रहा है भाई यही जीतेगा, यही जीतेगा, ठीक है। लेकिन जो रेस में पहली पोजीशन पे कौन आता है, डैफोडिल, सेकंड पे कौन आता है, लैंडकट, और थर्ड पे कौन आता है, मिर्जा। और मिर्जा पे ही तो बेटा बेट लगाई थी अंकल ने, हाँ या ना? ठीक है, आगे चलें, चलो। The child flushed with and with eyes blazing was curious serene. तो फ्लश्ड का क्या मतलब, प्रबल, ठीक है। और यहाँ पे क्या लिख रहा है, ब्लेजिंग, ब्ले, चमकदार। अब तो जो, अ, पॉल था, ठीक है, जो बच्चा था पॉल, वो खुशी के मारे देखने लग गया, ठीक है, कि भाई जो मैंने सोचा था वही जीत गया। क्यूरियसली सिरिन का क्या मतलब हुआ कि बिल्कुल ध्यान से एक ही टकाटक देखना कि भाई अब जो मैंने सोचा था कि डैफोडिल जीतेगा तो डैफोडिल ही यहाँ पे जीता, ठीक है। ओके चले, चलो। His uncle brought him four five pounds note, four to one, ठीक है। तो अंकल क्या लेके आए, फोर, अंकल क्या लेके आए, his uncle brought him four five pound notes, चार से पाँच पा-, फाइव पाउंड्स के नोट, फोर टू वन, ठीक है, four to one, okay. What I am I to do with these, he cried. वो तो रो रहा है, ठीक है, वो कह रहा है मैं क्या करूँ इस चीज का, ठीक है। He cried waving them before the boy's eyes, ठीक है, he cried waving them before the eyes. तो उसने कहा कि मैं क्या करूँ, वेविंग मतलब कि ध्यान से देखना कि भाई मैं इसका क्या करूँ, ठीक है, waving them before the boy's eyes. तो अंकल की आँखों में भी पानी भर गया उससे पहले ही जो बच्चा था, ठीक है, और उसने कहा कि भाई मैं क्या करूँ इस चीज़ का। I suppose we will talk to Bassett, said the boy. तो यहाँ पे कहा कि मैं बेसेट से बात करूँगा इस बारे में, बॉय ने बोला। I accept I have 1500 now and 20 in reserve and this 20, ठीक है। तो वो आगे से क्या बोल रहा है कि मुझे लगता है कि मेरे पास 1500 पाउंड्स हैं, अब 20 रिजर्व में है और अब ये 20 और आ गए। क्लियर हुआ आपको यहाँ तक? जल्दी बताइए, ठीक है। तो ये चैप्टर अभी के लिए हम यहीं पे ख़त्म करते हैं। कोई डाउट अगर आपको लाइफ में आता है, ठीक है, इस चैप्टर में भी आता है, तो प्लीज़ कमेंट करिएगा वीडियो के बाद। अगर आप बाई चांस लाइव नहीं देख पाए तो बेटा लाइव देखने का प्लीज़ ट्राई कीजिएगा, और कोई डाउट होता है कमेंट सेक्शन में लिखेगा। Thank you so much. Doubtnut पे बने रहे, 7 बजे वाली क्लास में वोकैबुलरी सीरीज में ज़रूर आना, ठीक है। Bye bye, take care.